Hello everybody, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैंने ये चैनल इसीलिए स्टार्ट किया है ताकि मैं आप सब लोगों में cancer के बारे में अवेयरनेस ला सकूं। यहाँ पे मैं सारे एस्पेक्ट्स ऑफ cancer डिस्कस करूंगी आपसे बहुत ही सिंपल वे में, ताकि आप सब लोग समझ सके। So let's get started. तो पहले मैं ये बताना चाहती हूँ आपको कि cancer क्यों होता है और कैसे होता है। तो cancer एक एबनॉर्मल ग्रोथ होता है सेल्स का, जिसका बॉडी में कोई भी काम नहीं होता है। तो हमारे बॉडी में नॉर्मली ऐसे जीन्स होते हैं, यानी कि मतलब डीएनए जेनेटिक लेवल पे ऐसे जीन्स होते हैं जो कि ये एबनॉर्मल ग्रोथ को चेक में रखते हैं, मतलब एबनॉर्मल ग्रोथ को दबाए रखते हैं। तो because of some reasons, जैसे कि कोई म्यूटेशंस हो गए या कुछ हो गया, तो ये जो जीन्स है जिसको ट्यूमर सप्रेसर जीन्स के बारे में जाना जाता है, तो ये जीन्स काम करना बंद कर देते हैं और तब एबनॉर्मल ग्रोथ जो है सेल्स का वो बहुत ही डिवाइड होने लगता है और प्रोलिफरेट मल्टीप्लाई करने लगता है। तो इस तरह से cancer होता है। cancer कोई एक स्टेप में नहीं होता है। cancer को डेवलप होने में कई सारे स्टेप्स लगते हैं और हर एक स्टेप के पीछे ऐसे प्रोसेसेस होते हैं जेनेटिक लेवल पे, जैसे मैंने आपको बताया डीएनए के लेवल पे, जो कि एक्ट करते हैं because of either inside factors, यानी कि शरीर के अंदर या तो फिर शरीर के बाहर वाले आउटसाइड फैक्टर्स के वजह से ये सारे चेंजेस होते हैं। तो इनसाइड फैक्टर्स मतलब जो शरीर के अंदर होते हैं, जैसे कोई जेनेटिक कोड डिवीजन में प्रॉब्लम हो गया या प्रोटीन एनकोडिंग में प्रॉब्लम हो गया, तो ऐसी चीज़ें। और जो बाहर के फैक्टर्स होते हैं वो तो हम सभी लोग जानते हैं, जैसे कोई केमिकल एक्सपोजर हो गया या तो फिर smoking, ये सारे तरह के आउटसाइड फैक्टर्स मैं वीडियो में बाद में डिस्कस करने वाली हूँ। तो इन चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम्स होते हैं जेनेटिक लेवल पे। कौन से ऐसे risk factors हैं जिससे cancer होता है? तो इसका जवाब ये है कि कोई एक रिस्क फैक्टर से cancer कभी नहीं होता है। जो ये एक रिस्क फैक्टर होता है तो उसके बैकग्राउंड में कई सारे दूसरे रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो सब कुल मिला के cancer को डेवलप करने में मदद करते हैं। तो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल से समझा देती हूँ। जैसे कोई पर्सन एक्स है और एक पर्सन वाई है, ठीक है, तो दोनों ही स्मोक करते हैं मान लीजिए। तो पर्सन एक्स को cancer हो गया और पर्सन वाई को cancer नहीं हुआ, जबकि दोनों ही स्मोक करते थे। तो इसका रीज़न ये है कि हर एक इंडिविजुअल का रिस्पॉन्स, चाहे कि सेम रिस्क फैक्टर ही क्यों ना हो, अलग अलग होता है। तो अलग अलग इंडिविजुअल के अलग अलग रिस्पॉन्स से cancer होगा या नहीं होगा ये तय होता है। तो cancer बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इतना इजी नहीं है और इसको कई सारे स्टेप्स लगते हैं, कई सारे रिस्क फैक्टर्स लगते हैं और कई सारे चेंजेस लगते हैं, तब जाके cancer होता है अपने बॉडी में। तो जैसे कि मैंने पहले बताया था आपको आउटसाइड risk factors के बारे में, जो शरीर के बाहर से हम लोग इनकॉर्पोरेट करते हैं और जिसके वजह से cancer हो सकता है। तो फर्स्ट, जैसे most of you might have guessed, is smoking.
तो मैं आपको ये नहीं बताऊंगी कि smoking से cancer हो सकता है क्योंकि आप सब लोगों को पता है, बट मैं आपको ये बताती हूँ कि अगर smoking आप छोड़ देते हैं तो क्या क्या हो सकता है। तो जैसे कि मान लीजिए smoking से कई तरह के कैंसर्स होते हैं, जैसे गले का कैंसर हो, जीभ का कैंसर हो, तो ये सारे कैंसर्स का रिस्क 30% यानी कि 30% कम हो सकता है। और जो वॉइस बॉक्स का कैंसर होता है यानी कि स्वर पेटी का कैंसर, वो 60% यानी कि 60% कम हो सकता है अगर आप smoking 10 से 15 साल के लिए छोड़ दे तो। यानी कि आप पहले स्मोक कर रहे हैं और आपको smoking स्टॉप किए हुए 10 से 15 साल हो गए, तब आपका रिस्क कम होने वाला है, जैसे कि मैंने बताया 30% और 60%। और अगर मान लीजिए आपको smoking छोड़े हुए 20 साल हो गए, ठीक है, तो आपका रिस्क जो मतलब एक बिल्कुल नॉन स्मोकर की तरह हो जाएगा कि जिसने लाइफ में कभी स्मोक किया ही नहीं है उसका cancer का रिस्क और आपका cancer का रिस्क बराबर हो जाएगा। और एक चीज़ ये है कि जो पेशेंट्स स्मोक करते हैं cancer के ट्रीटमेंट के दौरान, चाहे कि वो रेडिएशन हो या तो फिर सर्जरी हो, तो उन लोगों में कॉम्प्लिकेशंस और साइड इफ़ेक्ट्स ट्रीटमेंट के बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं और उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इतना अच्छा नहीं होता। नेक्स्ट है अल्कोहल यानी कि शराब। तो शराब से तो जैसे आपको सबको पता है कि बहुत तरह के कैंसर्स हो सकते हैं, चाहे वो अन्न नली का हो यानी कि फूड पाइप ईसोफेगस का कैंसर हो, या तो फिर गले का कैंसर हो, लीवर का कैंसर हो, ब्रेस्ट, इंटेस्टाइन, रेक्टम, ये सारे तरह के कैंसर्स होते हैं ड्रिंकिंग के वजह से। लेकिन इनमें से ना एक थोड़ा सा सिग्निफिकेंट रिस्क पाया गया है अल्कोहल और ब्रेस्ट कैंसर के रिलेशनशिप में, with even one drink per day. तो आपको बहुत ही केयरफुल रहना पड़ेगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि कोई एक रिस्क फैक्टर से cancer नहीं होता है, और जैसे कि मैंने आपको smoking में बताया वैसे मैं आपको अल्कोहल में भी बता देती हूँ कि अगर आप ड्रिंक करना बंद करेंगे तो क्या इफेक्ट हो सकते हैं। तो अगर आप ड्रिंक कर रहे हैं और कर रहे थे और आपने अभी छोड़ दिया है तो 20 साल के बाद पूरे 20 इयर्स लगेंगे आपको आपका रिस्क नॉन ड्रिंकर की तरह हो जाए, यानी कि the person who has not consumed alcohol at all, और आपका रिस्क 20 साल के बाद एक हो सकता है। सो एक और चीज़ हमने पेशेंट्स में ये देखी है कि जो पेशेंट्स cancer के ट्रीटमेंट के बाद भी हेवीली ड्रिंक करते हैं तो उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ख़राब होता है, बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और उनकी लाइफ स्पैन भी जो है वो कम हो जाती है।
तो आपने इंटरनेट पे पढ़ा होगा या तो फिर व्हाट्सएप या यूट्यूब में कहीं देखा होगा कि मतलब वाइन पीने से हार्ट डिसीज़ का रिस्क कम हो जाता है, या तो फिर बियर से कुछ रेक्टम कैंसर का रिस्क कम हो जाता है, या ऐसी कोई चीज़ें। मैं आपको ये बता देती हूँ, जो कैंसर का रिस्क है उसका बियर, विस्की, वाइन या कोई भी दूसरे अल्कोहलिक बेवरेज से लेना देना नहीं है। सारी अल्कोहलिक ड्रिंक्स में इथेनॉल करके एक कॉम्पाउंड होता है, तो कैंसर का रिस्क इथेनॉल से बनता है। तो आप कोई भी चीज़ ले लीजिए, बियर, विस्की, वाइन जो भी ले लीजिए, आपका कैंसर का रिस्क सेम होगा। सो आजकल तो मोबाइल फ़ोन सभी के पास है, तो मोबाइल फ़ोन से जो रेडिएशन निकलता है उसका क्या, what about that, so is it harmful, can it cause cancer? तो ये मैं आपको बता देती हूँ, जो मोबाइल फ़ोन से रेडिएशन निकलता है उसको रेडियो फ्रीक्वेंसी रेडिएशन के नाम से जाना जाता है। और इस रेडियो फ्रीक्वेंसी रेडिएशन में इतनी पावर नहीं है कि वो आपके डीएनए में जाके उसमें कोई डिफेक्ट्स करे या उसको डैमेज करे, ठीक है। तो और जो रेडिएशन एमिट होता है वो हीट की तरह एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ये पॉइंट मैंने इसीलिए इंक्लूड किया है वीडियो में क्योंकि मैंने बहुत सारा इन्फॉर्मेशन देखा था इंटरनेट पे जहाँ की लोग बोल रहे हैं कि मोबाइल फ़ोन यूसेज से ब्रेन का कैंसर हो रहा है। So let me tell you this, जो कि मोस्ट सिग्निफिकेंट और रीसेंट रिसर्च रहा है उसमें ये माना गया है कि there is no relationship between mobile phone usage and the development of brain cancer, but अभी स्टडीज चालू है। सो नेक्स्ट मैं एक ऐसे चीज़ के बारे में बात करना चाहती हूँ जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और बहुत ही ईजीली मॉडिफाइबल है, बहुत ही ईजीली आप उसको अपने इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं आप उसको। तो ये है lifestyle changes. ये तो आपने बहुत डॉक्टर से सुना होगा कि लाइफस्टाइल चेंज कर लो, वॉकिंग कर लो, स्विमिंग कर लो या जो भी है। तो आपको लगता होगा कि एक दो बार वॉकिंग करने से क्या ही हो जाएगा हफ्ते में। तो मैं आपको बता देती हूँ, just let me tell you this, only by making changes to your lifestyle you can reduce the risk of developing cancer by 30 to 40%। जी हाँ, 30 to 40%, 30 से 40% रिस्क आपका कम हो सकता है अगर आप लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस कर ले तो। आपको लगता होगा कि कैंसर का कोई इलाज नहीं है या कैंसर मतलब किसी को भी हो जाता है, क्यों हो जाता है पता नहीं चलता। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो नज़रअंदाज हो जाती है और people keep thinking about the bigger causes or the lesser known causes of cancer. So these are very simple things which you can incorporate and you can reduce your risk of developing cancer.
So being overweight, obese यानी कि मोटापा या फिजिकल इनएक्टिविटी, एक ही समय तक बैठे रहना, ये सब मेजर causes है। और आजकल तो सभी लोग मतलब बैठे रहते हैं, चाहे वो ऑफिस में हो, डेस्क पे काम कर रहे हो, या तो फिर टीवी के सामने घर पर बैठे हुए हो, या तो फिर मोबाइल फ़ोन बैठ कर देख रहे हो। तो sitting has become a way of life today, and you know what they are saying nowadays, sitting is the new smoking. Yes, sitting smoking के बराबर है, ठीक है। So being physically active is very important. आप अगर फिजिकली एक्टिव रहेंगे तो आपका वेट रेगुलेट होगा, आपके cancer के चांसेस कम होंगे। सो ये आपको इजीली करना चाहिए। और बीइंग फिजिकली एक्टिव का मतलब ये है कि आप एक्सरसाइज कर रहे हो, यानी कि at least moderate to heavy exercise कर रहे हो आप एटलीस्ट आधे घंटे तक वीक में, on like most of the days a week. और अगर आप ज़्यादा करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी हो सकते हैं। यहाँ पर मैं स्पेशली विमेन मतलब महिलाओं में मेनोपॉज के बाद इसके बारे में बात करना चाहती हूँ। सो what happens is, महिलाओं में मेनोपॉज के बाद ईस्ट्रोजन करके एक हार्मोन होता है जो पहले भी होता है। तो ये ईस्ट्रोजन हार्मोन मेनोपॉज के बाद चर्बी से प्रोड्यूस होने लग जाता है, मतलब फैट से प्रोड्यूस होने लग जाता है ईस्ट्रोजन हार्मोन, ठीक है। तो ये ईस्ट्रोजन हार्मोन जो है मेजर कंट्रीब्यूटर है ब्रेस्ट कैंसर का। तो being physically active after menopause, इससे आपका वेट रेगुलेट होगा, आपका फैट का कंटेंट कम होगा, आप हेल्दी रहेंगी, आप फैट से जो प्रोड्यूस होने वाला ईस्ट्रोजन है वो भी कम हो जाएगा और आपके ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क भी कम हो जाएगा। ये रिस्क 1 या 2% नहीं है, ये रिस्क आपका कम होने वाला जो है वो 20 से लेकर 40% का है। जी हाँ, बस फिजिकली एक्टिव रहने से आपका ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क मेनोपॉज के बाद 20 से 40% कम हो सकता है। और फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का क्या, बहुत सारे मिथ्स है इसके बारे में कि ये फ्रूट खाएंगे तो cancer कम हो जाएगा, ये वेजिटेबल से cancer होता है, इससे नहीं होता है, तो इसका क्या। तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का और cancer का कोई रिलेशनशिप नहीं है, कोई सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप नहीं है अभी तक के रिसर्च और स्टडीज़ में। लेकिन ऑब्वियसली रिलेशनशिप इसका है डायबिटीज़ से, हार्ट डिसीज से। ये सब बेनिफिट्स तो आपको ऑब्वियसली होंगे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खा के, तो आपको हेल्दी भी रहना है तो प्लीज़ इसको लीजिएगा। और the same applies for usage of refined flour, यानी कि आप मैदा यूज़ कर रहे हो या तो फिर रिफाइंड शुगर्स यूज़ कर रहे हो, ये सब चीज़ों का और cancer का कोई लेना देना नहीं है एज सच, बट इसका डेफिनेटली रिलेशनशिप है हार्ट डिसीजेस से, डायबिटीज़ से, ओबेसिटी से। सो आप इनको जितना अवॉइड कर सके उतना अच्छा रहेगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है फूड के एरिया में जो है रेड मीट यानी कि लाल मांस।
चाहे वो बीफ हो, गोट हो, लैम्ब हो, पोर्क हो या कुछ भी हो, तो इसके खाने से आपका कोलोरेक्टल कैंसर का रिस्क यानी कि इंटेस्टाइन और रेक्टम के कैंसर का रिस्क डेफिनेटली बढ़ जाता है। इसके मतलब स्टडीज़ है प्रूव करने के लिए कि आपके ये खाने से डेफिनेटली इसका रिस्क बढ़ जाता है। तो American Institute of Cancer Research ने ये गाइडलाइंस पब्लिश किए हैं कि रेड मीट जो आप खा रहे हैं वो वीक में मोर देन 3 पोर्शंस नहीं खाने चाहिए और वो सारे 3 पोर्शंस का कुल मिला के आधा किलो से कम होना चाहिए वेट। तो लेकिन ऐसा कोई स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ इंटेक नहीं है कि आपने इतना रेड मीट खाया और आपका कैंसर का रिस्क 0 हो गया। तो बेटर है कि आप इसको अवॉइड कीजिए जितना हो सके। और वैसे भी हेल्दियर सब्स्टिट्यूट्स है, जैसे कि चिकन हो या एग्स हो या फिश है या इतने सारे तरह के दाल है, लेंटल्स है, तो आप अगर ये कंज्यूम करेंगे तो बेटर रहेगा। थोड़े ऐसे वायरसेस हैं जिससे भी कैंसर हो सकता है, यानी कि HPV, HTLV, EBV etcetera. तो यहाँ पर मैं HPV के बारे में बात करना चाहूँगी जो कि है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, because हमारे पास वैक्सीनेशंस अवेलेबल है इनके लिए। तो जो ये HPV है वो कई तरह के कैंसर्स कॉज करता है, जैसे कि मेनली जैसे कि सर्विक्स यानी कि गर्भाशय का कैंसर, गले का कैंसर, टॉन्सिल का कैंसर, जीभ का cancer, cancers of rectum, anus यानी कि मलाशय, and cancers of penis, vagina, vulva, योनि का कैंसर। तो ये कई तरह के कैंसर्स ऐसे सिर्फ HPV के वजह से होता है। तो नियर मतलब जो भी सेक्सुअली एक्टिव होते हैं तो ऑलमोस्ट सब में HPV का इन्फेक्शन हो जाता है, लेकिन सब में कैंसर डेवलप नहीं होता क्योंकि हमारे बॉडी की इम्यूनिटी जो है वो ये वायरस को फाइट कर देती है। तो मोस्ट ऑफ देम में नहीं होता है कैंसर HPV virus के वजह से, लेकिन थोड़े लोग होते हैं जिनमें मतलब ये वायरस परसिस्ट कर जाता है और धीरे धीरे ये कैंसर में बदल सकता है। तो HPV vaccination can prevent cancer, specially cervical cancer. तो दो वैक्सीन है जिनका नाम है सर्वारिक्स और गार्डासिल। तो ये वैक्सीनेशंस जो है लड़कियों को और महिलाओं को 9 से 26 साल के उम्र के बीच में दी जाती है। So this vaccination is for girls and women between the ages of 9 and 26। तो लेकिन ये जो वैक्सीन्स है अगर आप ऑलरेडी HPV से इन्फेक्ट हो गए होंगे तो काम नहीं करेगी, इसीलिए ये वैक्सीनेशंस को सेक्सुअल एक्टिविटी के पहले लेना ज़रूरी है।
और वैसे भी सर्वाइकल cancer के दूसरे causes भी हैं लाइक smoking. सो सपोज आप वैक्सीनेशन ले ही लेते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप फॉलो अप या चेकअप छोड़ दोगे, जिसको स्क्रीनिंग कहा जाता है। तो स्क्रीनिंग कंपलसरी है सब में, आप वैक्सीनेशन ले या ना ले, ठीक है। स्क्रीनिंग जो होता है पैप स्मीयर के नाम से, तो वो स्क्रीनिंग फिर भी कंपलसरी रहेगा सब। So this is it for the video guys. यहाँ पर मैंने सारे risk factors के बारे में बात नहीं की है, मैंने ऐसे risk factors चुन के बताया है आपको जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजीली मॉडिफाइबल है, ठीक है। And also have try to keep the video in Hindi because I want to reach out to as many people as possible. So if you like this video, please give it a thumbs up. So please ये वीडियो शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, रिलेटिव्स के साथ and whoever you care for. And please subscribe to my channel. And comment section में आप मुझे बताइए कि अगर आपको जो मैंने टॉपिक्स आज डिस्कस किए हैं उसमें से अगर आप कुछ और चाहते हैं कि मैं उसके बारे में बात करूं या elaborate करूं, या तो फिर आपको और क्या जानना है नेक्स्ट cancer के बारे में, प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। I will be happy to make a video on that. So that's it for today. Be aware, be smart and be healthy. See you soon.